हेलो एंड वेलकम बैक एवरिवन वीडियो सुरू करने से पहले मैं बताना चाहती हूँ कि लावा मुबाइल्स ने एक रिंग्टोन लॉंच किया है इंडिपेंडेंडे के दिन तो जब हम सारी चीजे सुधेसी अपना रहे हैं तो चलिए अब वीडियो सुरू करते हैं तो फाइनली गाइस नोकिया अपना पहला 5G स्मार्टफोन इस महीने इंडिया में लॉंच करने वाला है इस स्मार्टफोन के एनाउंजमेंट काफी टाइम पहले हो चुकी थी लेकिन ये अभी भी मार्केट में एवलेबल नहीं है लेकिन अब ये फाइनली इसकी लॉंच डेट सामने आ चुकी है और अब ये 31 अगर्ट को लॉंच होने वाला है तो इस वीडियो में हम डीटेल में बात करेंगे नोकिया 8.3 के बारे में और पूरी डीटेल दी जाएगी कैसे ये स्मार्टपोन होने वाला है क्या है इसकी प्राइस और इंडिया मार्केट में कब तक ये लॉंच होगा तो दोस्तों जैसा एक्सपेक्टेड है कि 31 अगस्त को ग्लोबल मार्केट के साथ इंडिया में भी ये लॉंच हो सकता है और अगले महीने से आप इसे पॉच्छिस कर पाएंगे सबसे पहले बात करते हैं इसके डिजाइन के बारे में तो डिफिनेटली ये एक एट्रेक्टिव और स्टाइलिश दिखने वाला स्मार्टफोन है फ्रंट में पंच होल वाली डिस्प्ले मिलती है और बैक में बात करें तो सर्कुलर डिजाइन में दिखने वाला Quad Camera Setup के साथ Gradient Finish Back डिखने को मिल जाएगा अब अगर डिस्प्ले की बात करें तो इसमें 6.8 इंचिस की बड़ी डिस्प्ले मिलने वाली है जिसका Resolution है Full HD Plus और IPS LCD स्क्रीन के साथ आएगा अब अगर इसे अपग्रेड करके AMOLED स्क्रीन देते तो जादा अच्छा रहता बट स्टिल डिस्प्ले की क्वालिटी तो अच्छी होगी लेकिन इसके Competitors से ओविसली कम क्वालिटी होने वाला होगा नेक्स्ट बात करते हैं इसके Performance के बारे में तो इस फोन में आपको Snapdragon 765G चिपसेट मिलेगा जो की OnePlus Nord में हमें देखने को मिला था तो अच्छी बात यह है कि यह 5G चिपसेट है इसके अलावा हमें 4GB और 6GB के दो RAM वेरियंट के साथ 64GB और 128GB के दो स्टोरेज वेरियंट मिलेगी RAM हमें LPDDR4X मिलने वाला है तो इसमें 64MP का सेट अप मिलने वाला है जिसमें 64MP का में सेंसर है 12MP का अल्डरा वाइट सेंसर 2MP depth sensor और 2MP माइक्रो शॉट्स का कैमरा दिया गया है और फ्रेंट में 24MP का फ्रेंट कैमरा मिलेगा तो camera quality आप definitely अच्छा expect कर सकते हैं Nokia से लेकिन real quality तो launch होने के बाद ही पता चलेगा बात करें battery की तो इसमें 4500 mAh की battery मिल जाएगी जिसके साथ 18W का fast charging का support भी मिल जाएगा तो battery backup तो definitely अच्छा मिलेगा लेकिन charging technology upgrade होड सकता था 27W के fast charging से अब कुछ और information की बात करें तो इस smartphone में side mount and fingerprint sensor मिल जाएगी 3.5 mm audio jack और हर तरफ से sensor भी मिल जाएगी और अच्छी बात यह है कि इसमें एक clean Android UI मिलेगा जिसमें Android 1 के साथ और जल्दी जल्दी updates भी मिल जाएगे ये बात हुई इसके specs के बारे में अब बात करते हैं इसकी pricing की तो अभी Nokia के तरफ से इसकी pricing confirm नहीं हुई है लेकिन अगर Nokia के competition में बने रहना है तो 22,000 से 28,000 के range में इसको launch करना होगा वैसे तो बहुत गलत काम करता है Nokia pricing के मामले में लेकिन 22,000 तो 28,000 के range में launch करने से 1 प्लस Nord को कड़ी टकर दे सकता है तो देखते हैं guys 31st August को ये launch होगा तो क्या होने वाली है इसकी pricing तो बस guys इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में और Lava को जरूर support करें guys Till then stay safe and stay healthy and subscribe my channel